हेलो स्टूडेंट, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि परीक्षा में आप कैसे अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। इसके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि कॉपी को साफ़ सुथरी लिखना है, ख़ास तौर से इंग्लिश के लिए, क्लास ट्वेल्व के लिए। तो क्लास ट्वेल्व के बच्चे ध्यान दें, आपका जो पेपर है इंग्लिश का, उसमें चार सेक्शन होता है। पहला अनसीन पैसेज का है, दूसरा लेटर एप्लीकेशन का है, तीसरा जो है ग्रामर का है, चौथा जो है आपके इंग्लिश बुक का है। चार सेक्शन दिया है। तो जो सेक्शन सी में जो पांचवा क्वेश्चन है, नरेशन का, सिंथेसिस का, ट्रांसफॉर्मेशन का, उसके बाद वोकेबलरी का, पहले उसको हल करना चाहिए। उसको हल करने से एक लाभ होता है, ग्रामर में ये एग्जामिनर समझ जाता है कि उस बच्चे का पकड़ अच्छा है। यदि आपका सिंथेसिस ट्रांसफॉर्मेशन के क्वेश्चन राइट हो गए तो मार्क्स आपके हमेशा अच्छे उठेंगे। ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। इसके बाद जो है लेटर एप्लीकेशन को हल करिए, आर्टिकल को हल करिए, उसके बाद जो है सेक्शन ए में जो अनसीन पैसेज है उसको हल करें। इसके बाद तब उसके बाद इंग्लिश का जो है सेक्शन डी हल करें। इस प्रकार अगर साफ़ सुथरी अगर कॉपी आपकी होगी तो नंबर निश्चित अच्छे होंगे। और क्लास टेंथ के लिए सबसे पहले इंग्लिश में सेक्शन सी हल करें। सी का ऑल क्वेश्चन हल करने के बाद फिर सेक्शन बी में जाएँ। सेक्शन बी में एप्लीकेशन या लेटर में से कोई एक हल करें, फिर आर्टिकल हल करें। उसके बाद फिर वो सेक्शन ए में जो अनसीन पैसेज है उसको हल करें। उसके बाद चौथे नंबर पर सेक्शन डी जो इंग्लिश का क्वेश्चन है, अर्थात उनके जो बुक का क्वेश्चन है उसको हल करें। इस प्रकार अगर आप हल करते हैं तो निश्चित है कि आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे। तो क्लास ट्वेल्व आपको पहले पाँचवें क्वेश्चन से, नरेशन से, सिंथेसिस से, ट्रांसफॉर्मेशन से और करेक्शन से पहले क्वेश्चन हल करना है। उसके बाद वोकेबलरी हल करना है, ट्रांसलेशन हल करना है। इसके बाद आप एप्लीकेशन या लेटर में से कोई एक हल करें, फिर ऐसे या आर्टिकल लिखें, फिर सेक्शन ए हल करें और एक एक क्वेश्चन के हल करने के बाद दो चार लाइन अवश्य छोड़ दें। इस प्रकार अगर आप अपने पेपर को हल करते हैं तो निश्चित है कि आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे। Pathak sir, thank you all of you.